आज का दिन बहुत बहुत मुबारेक। ये एक आजमी दिन है और इंटरनेशनल लेवल पे ग्लॉबली वुमिन डे को सेलेब्रेट किया जाता है और इस दिन का मकसद यह होता है कि इस दिन हम करता है। आज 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 आप के स्यासि के करनेज और यह। हर लमखा रृबल पे मर्दों के साथ है। जी हाँ, Women's Day का थोड़ा सा background में आज आज आप एसाथ शेर करूँगा, कि Women's Day का background क्या है, history क्या है, ये कब शुरू हुआ था और ये किसने start किया था, तो इस वीडियो को एड तक देखिए का, आपको इसमें interesting मालूमात मिलने माली है, और अगर आपने चैनल सब्सक्राइब नहीं किया, तो इस चैनल को सब्सक्राइब कर लएगा, और इसके इनकाद का जो मश्वरा दिया था, वो उस वक्ट की एक सोशिल एक्टिविस्ट, ठरिसा मैलिकल ने दिया था, और ठरिसा मैलिकल ने ये तजवीज दी, तो ये दिन सेलिब्रेट किया गया, और कुछ लोगों ने इसे कुछ और रंग देने की भी कोशिश की, ये जाहिर करने की कोशिश की गई, ये आठ मार्च 1857 में नियू यॉर्क में होने वाले किसी एहतजाज की ही लड़ी है, या उससे इसको एसोसियेट करने की कोशिश की, लेकिन उस दौर के जो रिसेर्चर्स थे, उस टाइम के जो बहुत किकीन थे, उनने इसे बहुत आसानी से डिफरेंशियेट कर दिया, कि कतली दौर में ये उसकी लड़ी नहीं है, बलकि ये सिर्फ रेकिगनेशन का दिन है, खावातीन को रेकिगनेशन और उनकी एक्जिस्टेंस और उनकी एचिव्मेट्स को ये एक इनिशेटिव लिया गया है, और अगस्त 1910 में डेनमार्क में एक इंटरनाशनल सोशल विमन कॉन्फरेंस का इनकात किया गया, जिसमें वुमिन्स दे को सेलिबरेट करने के इस इनिशेटिव को सराहा गया, और तब तक कोई डेट तजवीज नहीं की गई थी, ये ये दिन किस तारीख को सेलिबरेट किया जाएगा, और उसे अगले साल 19 मार्च 1911 को आस्ट्रेलिया, डेनमार्क, जर्मनी और सुजिसन लेंड में दस लाग से ज्यादा खवातीन ने बाकाइदा तोर पे पहली मर्तबा इंटरनेशनल वुमिन्स डे को सेलिबरेट किया, ज के लिए हर साल फर्वरी के आखरी हफ़ते का इंतखाब किया, जबके 1914 में जर्मनी में आठ मार्च को ये दिन मनाया गया, और उसके बाद से इंटरनेशनल वुमिन्स डे आठ मार्च को मनाया जाता है, नाजरीन इस दिन का मकसद जैसा मैंने पहले अर्स किया, कि खवातीन को एमपावर करने के लिए, उनकी कंट्रिबूशन्स और उनकी अचीवमेंट्स को सराने के लिए, और उनकी अंथक मेहनत को रिकिगनाईज करने के लिए, इस दिन के इंतखाब किया गया है, मैं सबसे पहले अपनी वालवा और इसके बाद तमाम खवादीन को खराज ये अपना बहुत ख्यादर किया है, अलावफेस.